किसान साथियों, आज हम लोग बात करेंगे हमारी फसलों में फूल झड़ने से बचाने वाले और फूलों की संख्या बढ़ाने वाले सबसे बेस्ट दो टॉनिक के बारे में। तो इसमें हमारा पहला आता है गोदरेज के डबल और कोरोमंडल के fantec Plus के बारे में आज हम बात करेंगे। क्यों हर किसान इन दोनों का उपयोग अपनी फसलों पर करना ज़्यादा अच्छा समझता है। तो दोस्तों, डबल के गोदरेज और fantec Plus के स्प्रे डोज और कीमत की आज हम बात करने वाले हैं। double Godrej के अवस्था, स्प्रे और डोज की बात कर लेते हैं। तो साथियों, इसमें इसमें हमें पहला स्प्रे हमारी फसल के फूलों की जब शुरुआती अवस्था हो उस पर करना है। उसमें साथियों, हमें जब पाँच से दस प्रतिशत तक हमारे पौधे में फूल दिख रहे हो, तब हमें पहला छिड़काव सौ एम एल प्रति 200 लीटर पानी के हिसाब से करना है। उसके 12 से 15 दिनों के बाद हमें दूसरा स्प्रे उस फसल पर 120 एम एल प्रति 200 लीटर पानी के हिसाब से करना है। और साथियों, जो किसान साथी सिंगल स्प्रे करना चाहते हैं वो 140 एम एल प्रति एकड़ में 200 लीटर पानी के हिसाब से फूल आने की अवस्था में छिड़काव कर सकते हैं। साथियों, इसकी कीमत की हम बात कर लें तो इसकी कीमत आपको 2200 से 2400 रुपये प्रति लीटर के हिसाब से मार्केट में आसानी से यह टॉनिक मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं कोरोमंडल के fantec Plus की, तो इसका स्प्रे हम सभी प्रकार की फसलों पर कर सकते हैं। इसमें साथियों, पहला छिड़काव फूल आने की अवस्था में 100 एम एल प्रति एकड़ और दूसरा स्प्रे उसके 15 दिनों के बाद ही हमें 120 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से करना है। और यदि आप सिंगल स्प्रे ही करना चाहते हैं तो आपको 140 एम एल fantec Plus का प्रति एकड़ 200 लीटर पानी के साथ स्प्रे करना है। इसकी कीमत भी आपको सेम ही देखने को मिलेगी, लगभग बाईस सौ से चौबीस सौ रुपये लीटर से आपको यह भी मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अब साथियों, हम एक ज़रूरी बात कर लेते हैं इसके उपयोग और महत्व से। double Godrej में मौजूद सक्रिय तत्व होमोब्रासिनोलाइड 0.04 प्रतिशत, वैसे तो यह एक प्रकार का हार्मोन है जो हमारी फसल में पहले से ही मौजूद होता है। हार्मोन फूल और फल में पूर्ण रूप से विकास में सहायक होता है। साथियों, इसके उपयोग से हमारी फसलों में डंठल, जो फूल का डंठल होता है वो काफ़ी मजबूत होता है और हमारी फसल काफ़ी गुणवत्तापूर्ण होती है। अब हम बात कर लेते हैं fantec Plus की, तो इसमें अमीनो एसिड और काफ़ी मात्रा में विटामिन्स पाए जाते हैं। साथियों, अमीनो एसिड फूल और फल को अच्छे से विकास के लिए सहायक होता है और साथ में मौजूद विटामिन्स पौधों के पोषक तत्वों की कमी को पूरा करते हैं, जिससे फूलों का डंठल मजबूत रहता है और फूल बिल्कुल भी नहीं झड़ते हैं। इससे हमारी फसल है उसमें उत्पादन के बढ़ोतरी होती है।
fantec plus और गोदरेज के डबल का उपयोग करने से हमारी फ़सलों में जो विपरीत परिस्थितियाँ होती है, उनको सहन करने की काफ़ी ताकत बनती है। इसलिए यह दोनों टॉनिक सबसे लोकप्रिय है। दोनों में से आप किसी भी एक का उपयोग अपनी फ़सल पर कर सकते हैं, आपको सौ प्रतिशत तक परिणाम देखने को मिलेंगे। साथियों, यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और अधिक से अधिक किसान साथियों तक शेयर करें। आपका कृषक साथी संदीप पाटीदार। जय जवान, जय किसान।